Friends, welcome to study globe. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल study globe में। आपकी सफलता हमारा संकल्प। ठीक है दोस्तों, आज आपके सामने लेके हाजिर हैं दोस्तों top 20 most expected question दोस्तों, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे दोस्तों। चाहे वो आपका SSC CGL का एग्जाम हो, आपका CHSL का एग्जाम हो दोस्तों, आपका एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो दोस्तों, जहाँ पे भी general awareness पूछी जाती है दोस्तों, ये सेशन आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा दोस्तों। ठीक है, ये सेशन आपका दोस्तों डेली होता है मंडे टू फ्राइडे रात को साढ़े नौ बजे। ठीक है दोस्तों, आज इस सेशन का उन्नीसवां दिन, जिन्होंने पुराने सेशन ना देखे हो तो दोस्तों तो दोस्तों आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें हम सारे सब्जेक्ट की दोस्तों मिक्स क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, और दोस्तों सुबह साढ़े छः बजे आपकी REASONING की क्लास होती है, तो उसको आप लोग ज़रूर अटेंड करा करें दोस्तों। सात से आठ मिनट की क्लास होती है, ये छोटी सी होती है जो आपकी REASONING में दोस्तों अच्छी हेल्प करेगी। और सुबह साढ़े दस बजे दोस्तों आपकी GENERAL SCIENCE की दोस्तों MCQ'S करते हैं दोस्तों, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है तो ये सेशन भी आप लोग जरूर अटेंड करें। और साढ़े नौ बजे दोस्तों आपकी general awareness की क्लास चली रही है। ठीक है दोस्तों, चलिए बिना देरी करें आज का सेशन हम शुरू करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने ये है दोस्तों, आंसर कीजिए। और उससे पहले जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया है तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें। और जो भी चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर कीजिए दोस्तों जल्दी से। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यसभा में राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में सीटों का आवंटन का वर्णन है? जल्दी से बताइए दोस्तों क्या होगा इसका answer. Which schedule of the Indian Constitution describe the allocation of seats in the Rajya Sabha to the states and union territories? क्या होगा दोस्तों इसका आंसर बताइए दोस्तों। कौन सी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों को बांटा गया है दोस्तों? आपकी चौथी अनुसूची में। ठीक है, फोर्थ शेड्यूल में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर। चलिए दोस्तों बताइए इसका आंसर क्या होगा। डाम्फा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? चलिए बताइए, आंसर कीजिए दोस्तों। In which state is the Dampa tiger reserve located? क्या होगा दोस्तों इसका आंसर जल्दी से दीजिए। डाम्फा टाइगर रिजर्व दोस्तों कहाँ स्थापित, कहाँ स्थित है दोस्तों? आपकी मिजोरम में। ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। ठीक है, मिजोरम की दोस्तों कैपिटल क्या है? आइजोल। ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। और यहाँ के दोस्तों सीएम कौन है जल्दी से बताएंगे आप। मिजोरम के सीएम कौन है दोस्तों? कौन है दोस्तों? जोराम थांगा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ के गवर्नर कौन है मिजोरम के? कौन है दोस्तों? पीएस श्रीधरन। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों सीएम और गवर्नर। ठीक है, हर स्टेट के सीएम गवर्नर आपको दोस्तों वीडियो में बताता चलता हूं, तो आप लोग याद करा करिए। ठीक है ना, अच्छी तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों। एनटीपीसी ने डैश में 500 मेगावाट सौर पार्क वे विकास के लिए एक परामर्श परियोजना शुरू की है। चलिए बताइए दोस्तों, आंसर कीजिए। NTPC has started a consultancy project for the development of 500 megawatt solar park in, बताइए दोस्तों एनटीपीसी ने अपनी 500 मेगावाट का दो सोलर पार्क कहाँ पर स्थापित कर रही है?
जल्दी से बताएंगे आप लोग कहाँ पर? माली में। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। माली की कैपिटल बताइए दोस्तों क्या है जल्दी से, कैपिटल बताइए दोस्तों आपकी माली क्या है दोस्तों? बमाके। ठीक है, याद रखना दोस्तों। और यहाँ की करेंसी क्या है? ठीक है दोस्तों, क्या है? वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। ठीक है, जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट की दोस्तों ये वेस्ट साइड में पड़ता है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पर। चलिए आंसर कीजिए, थल सेना भवन किस शहर में बनाया जाएगा? आंसर कीजिए जल्दी से। In which city will the Thal Sena Bhavan be built? Answer कीजिए दोस्तों जल्दी से, क्या होगा इसका? थल सेना भवन किस शहर में बनाया जाएगा दोस्तों? आपका नई दिल्ली में। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। थल सेना भवन आपका नई दिल्ली में बनाया जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए बताइए दोस्तों, सात अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? जल्दी से बताएंगे आप। सेलिब्रेटेड ऑन सेवेंथ अप्रैल, बताइए सात अप्रैल को दोस्तों क्या मनाया जाता है? जल्दी बताइए। सात अप्रैल को दोस्तों क्या मनाया जाता है आपका? वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस। ऑप्शन बी आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सात अप्रैल को दोस्तों क्या मनाया जाता है आपका? विश्व स्वास्थ्य दिवस। ठीक है, सात अप्रैल को ही दोस्तों किसका गठन हुआ था? डब्ल्यू एच ओ का। ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का भी दोस्तों कब आई थी? सात अप्रैल को ही इसका गठन हुआ था। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगर आपसे दो हज़ार बीस टू ट्वेंटी की थीम पूछ ली जाए विश्व स्वास्थ्य दिवस की, तो थीम बताइए दोस्तों क्या है इसकी। ठीक है, और पक्का ये दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस की आपसे थीम पूछी जाएगी दोस्तों क्या है आपका, क्या है दोस्तों? सपोर्ट नर्सेस। ठीक है, सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइफ्स। ठीक है दोस्तों, याद रखना मिडवाइफ्स दोस्तों क्या है इसकी थीम है, सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइफ आपकी विश्व स्वास्थ्य दिवस की दो हज़ार बीस की थीम है दोस्तों। ठीक है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों। Who is the author of the book the passenger? The passenger पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए आंसर कीजिए दोस्तों जल्दी से। दी पैसेंजर पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? दोस्तों दी पैसेंजर पुस्तक के लेखक हैं लीसा लुट्स। ठीक है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आप लोग आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने केंद्र से बाबा रामदेव के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू करने को कहा? चलिए बताइए, which of the following state government has asked the centre to initiate legal action against Baba Ramdev?
जल्दी बताइए दोस्तों। अभी इन्होंने हाल ही में दावा किया था कोरोना की दवाई का, ठीक है, उन्होंने कोरोना नाम से एक किट, किट लगा ली थी। तो दोस्तों उसके खिलाफ कौन से स्टेट ने कानूनी कार्रवाई के लिए दोस्तों कहा है सेंट्रल से? दोस्तों किसने? राजस्थान ने। ठीक है, ऑप्शन डी आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। यहाँ के सीएम कौन है राजस्थान के? अशोक गहलोत। ठीक है दोस्तों, डिप्टी सीएम कौन है राजस्थान के? सचिन पायलट दोस्तों। गवर्नर है राजस्थान के कलराज मिश्र। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पर। चलिए बताइए, माइकल ओ डायर की हत्या, ठीक है, के किसने की थी? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। Who were the accused in the Michael O'Dwyer murder case? जल्दी से बताइए दोस्तों, क्या होगा इसका आंसर? तो दोस्तों इजी क्वेश्चन है दोस्तों, किसने की थी? उधम सिंह ने। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक भ्रंशोत्थ पर्वत है? ठीक है, which of the following is an of block mountain? चलिए बताइए, ब्लैक ब्लॉक माउंटेन का दोस्तों इसमें से कौन सा एग्जाम्पल है, जल्दी से बताइए। ठीक है, सबसे पहले तो आप समझ लीजिए दोस्तों ब्लैक माउंटेन क्या होता है। ठीक है, जब दोस्तों चट्टानें जो हैं धंस जाती हैं थोड़ी, ठीक है, तो इस तरीके से जो धंस जाती हैं दोस्तों उन्हें क्या बोलते हैं? ब्लॉक माउंटेन। ठीक है दोस्तों, तो इसका एग्जाम्पल कौन है आपका? ठीक है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, जो सतपुड़ा है और जो विंध्याचल की जो पहाड़ियाँ हैं दोस्तों आपकी ब्लॉक माउंटेन की एग्जाम्पल है। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे पूछ लिया जाए सतपुड़ा और जो विंध्याचल है दोस्तों किस नदी से घिरी हुई है, चलिए बताइए किस नदी से घिरी हुई है दोस्तों आपकी? नर्मदा। ठीक है, याद रखना दोस्तों, नर्मदा और आपकी ताप्ती से। ठीक है, ये दोनों पहाड़ियाँ नर्मदा और ताप्ती से घिरी हुई हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन पर। चलिए आंसर कीजिए जल्दी से, निम्नलिखित में से किस वित्तीय आचरण प्राधिकरण के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? चलिए बताइए दोस्तों, which of the following has been appointed as the new chief executive of the Financial Conduct Authority? बताइए दोस्तों, एफसीए के मुख्य कार्यकारी अधीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? निखिल राठी को। ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा एफसीए के आपके ठीक है नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी से दोस्तों चुने गए हैं निखिल राठी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों, धन संबंधी मामलों में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? चलिए बताइए, Who presides over the joint session of parliament on the money matters? चलिए आंसर कीजिए दोस्तों।
क्या होगा इसका आंसर? जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, जब भी लोकसभा और राज्यसभा में, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा में दोस्तों जब भी आपकी मनी बिल, ठीक है, धन विधेयक पर कोई भी विवाद आ जाए तो दोस्तों आर्टिकल 108 के तहत दोस्तों क्या बुलाया जाता है, एक आपका, ठीक है, राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है, ठीक है, ज्वाइंट सेशन बुलाया दोस्तों, उसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ध्यान रखिएगा, जब भी लोकसभा और राज्यसभा में दोस्तों धन विधेयक पर कोई भी विवाद आ जाए तो आर्टिकल 108 के तहत, ठीक है, राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है दोस्तों, जिसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों, प्रोड्यूसर गैस का मिश्रण कौन सा है इनमें से, जल्दी से बताइए। The producer gas mixture is, answer करेंगे आप लोग जल्दी से, क्या होगा? और दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके बीस में से कितने क्वेश्चन सही गए हैं, ठीक है। चलिए बताइए दोस्तों, प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है दोस्तों? दोस्तों प्रोड्यूसर गैस होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का, ठीक है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। अगर दोस्तों मैं आपसे पूछ लूँ कि वाटर गैस का मिक्सचर कौन सा है, जल्दी से बताइए। वाटर गैस का मिक्सचर दोस्तों कौन सा है आपका? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, ठीक है दोस्तों। तो ये भी आप लोग याद रखना, ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। चलिए आंसर कीजिए, भारत के पहले फ्लोटिंग बांध का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? आंसर कीजिए, which state has inaugurate India's first floating dam. Answer करें दोस्तों, भारत के पहले फ्लोटिंग बांध का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? दोस्तों आपके गोवा में किया गया, ठीक है। ऑप्शन बी आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। आपसे ये क्वेश्चन और पूछ सकता है एग्जामिनर कि जो आपका फ्लोटिंग बांध है दोस्तों कौन सी नदी पर बनाया गया, जल्दी से बताइए कौन सी रिवर पर बनाया गया दोस्तों आपके? मंडावी पर, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना दोस्तों। और गोवा के सीएम बताइए जल्दी से कौन है, गोवा के सीएम कौन है दोस्तों? प्रमोद सावंत, ठीक है, याद रखिएगा प्रमोद सावंत दोस्तों क्या है यहाँ के सीएम है दोस्तों। और गवर्नर कौन है जल्दी से बताएंगे आप लोग, कौन है दोस्तों? सत्यपाल मलिक, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। उम्मीद है दोस्तों आप लोग क्वेश्चंस पसंद आ रहे होंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए बताइए, विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? आंसर कीजिए दोस्तों, who was the founder of Vikramshila University. Answer कीजिए जल्दी से, विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे दोस्तों?
धर्मपाल। ठीक है, ऑप्शन डी आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक दोस्तों धर्मपाल थे। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विनाश किसने किया था, यानी इसे किसने डिस्ट्रॉय किया था दोस्तों, बख्तियार खिलजी ने। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों, वाणिज्य एवं व्यापार की दृष्टि से व्यस्ततम महासागर कौन सा है? चलिए बताइए। Which is the busiest ocean in terms of commerce and trade. चलिए बताइए दोस्तों, आंसर कीजिए जल्दी से। आपके व्यापार की दृष्टि से सबसे व्यस्ततम महासागर दोस्तों कौन सा है? जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, इधर क्या है आपका दोस्तों नॉर्थ अमेरिका, नीचे आपका है दोस्तों साउथ अमेरिका, इधर आपका है यूरोप और नीचे है अफ्रीका। ठीक है दोस्तों, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अटलांटिक महासागर। ये सबसे दोस्तों मेजर महासागर है आपके वाणिज्य एवं व्यापार की दृष्टि से। ठीक है, तो दोस्तों याद रखना क्योंकि अटलांटिक महासागर से आपके चार कॉन्टिनेंट, ठीक है, चार महाद्वीप टच होते हैं। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना दोस्तों, अटलांटिक महासागर आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर। चलिए आंसर कीजिए, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति द्वारा उच्चतम न्यायालय से परामर्श की शक्ति का वर्णन किया गया है? जल्दी से बताइए। Under which article of the Constitution of India the power of consultation with the Supreme Court has been described by the President? दोस्तों बताइए क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। तो दोस्तों कौन से आर्टिकल के तहत? आपके 143, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, जो भारत के राष्ट्रपति हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की जो आपके जो न्यायाधीश होते हैं दोस्तों, उनसे आर्टिकल 143 के तहत परामर्श ले सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 पर। चलिए आंसर कीजिए दोस्तों, निम्नलिखित तत्वों में से किसे क्विक सिल्वर कहा जाता है? जल्दी से बताएंगे आप लोग। Which of the following element is called quick silver? जल्दी से आंसर करें। निम्नलिखित तत्वों में से किसे क्विक सिल्वर कहा जाता है दोस्तों? किसे कहा जाता है दोस्तों? मरकरी को। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। मरकरी को क्या कहते हैं? क्विक सिल्वर कहते हैं दोस्तों। चलिए इसका एटॉमिक नंबर बताइए दोस्तों, परमाणु क्रमांक बताइए, सिंगल क्वेश्चन बनता है दोस्तों एग्जाम में। बताइए दोस्तों, मरकरी का एटॉमिक नंबर बताइए कितना होता है दोस्तों? 80। ठीक है, 80 इसका परमाणु क्रमांक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पर आंसर करेंगे दोस्तों आप लोग। माइक्रोफोन एक उदाहरण है जो कि बदलता है किसे, बताइए। A microphone is a device which convert. Answer करिए दोस्तों, माइक्रोफोन एक उदाहरण है जो बदलता है दोस्तों किसको किसमें, जल्दी से बताइए।
दोस्तों माइक्रोफोन आपकी साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पर। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग विद्युत धारा के मापन के लिए किया जाता है? जल्दी से बताइए। Which of the following is used for measurement of electrical current? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग विद्युत धारा के मापन के लिए किया जाता है दोस्तों? आपका एमीटर का। ठीक है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ विद्युत धारा की प्रबलता किससे नापते हैं, जल्दी से बताइए। अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट दोस्तों किससे नापा जाता है? आपका गैल्वेनोमीटर से। ठीक है दोस्तों, ये भी आप लोग याद रखिएगा। विद्युत धारा आप मापेंगे एमीटर से और विद्युत धारा की प्रबलता दोस्तों आपकी गैल्वेनोमीटर से मापी जाती है। ठीक है, दोनों पॉइंट याद रखना दोस्तों। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जल्दी से बताएंगे आप लोग। प्रत्येक वर्ष कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? चलिए आंसर कीजिए। When is computer literacy day celebrated every year? बताइए दोस्तों, प्रत्येक वर्ष कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है दोस्तों? 2 दिसंबर को। ठीक है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद है आपको सारे क्वेश्चन पसंद आए होंगे। ठीक है, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आप लोग, और ये भी बताएं कि आपने 20 में से कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं। ठीक है दोस्तों, और जो भी दोस्तों चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को दोस्तों आप लोग आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले नोटिफिकेशन मिल सकें। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, जहां से आप सारी वीडियो की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों टेलीग्राम चैनल का नाम है study globe. ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए कल मिलते हैं सेम टाइम सेम प्लेस पर दोस्तों। Thank you, bye bye.